हम लोग पढ़ रहे हैं ए पिंच ऑफ स्नफ, एक शॉर्ट स्टोरी है जिसे कि मनोहर मालगोनकर ने लिखा है। पैराग्राफ 46 से इस वीडियो में है, 45 तक इसके पहले वाला वीडियो में अपलोड कर दिया गया है। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि नानू काका सोहन लाल के पास जाते हैं और वहाँ वो लेखक से ज़ोर ज़ोर से बात करते हैं कि हमको हजरत बरकत अली से परिचय है जो कि एम्बेसडर है, और सोहन लाल का जो लड़का है उसको बरकत अली से कुछ काम करवाना है, वो फॉरेन असाइनमेंट चाहता है और इसके लिए उसको मदद चाहिए बरकत अली का। और जैसे ही इस बात को सोहन लाल कमरे के अंदर सुनता है कि बाहर जो महापुरुष खड़े हैं उनका परिचय बरकत अली से है, वह प्रभावित हो जाता है और यहीं से ये पैराग्राफ हमारा आरंभ होता है। That was the moment Lala Sohan Lal Ratiram came waddling out of the inner room with the secretary at his heel. यही वह समय था जबकि लाला सोहन लाल अपने सचिव के साथ अंदर के कमरे से भागते हुए लड़खड़ाते हुए बाहर आया। एंड फ्रॉम देन, और तब से, on everything was smoothed in the saccharine courtesy of the seasoned political campaigner. और तब से हर चीज़ सैक्रीन की मिठास घोलकर एक मजे हुए राजनीतिक की तरह बात होते रही, लोग एक बात करते रहे। As soon as the introductions were over, जैसे ही दोनों के बीच का जो इंट्रोडक्शन था वो समाप्त हुआ, the secretary was sent bustling to order coffee and sweetmeats and paan. Secretary को तुरंत स्वीटमीट, मिठाई, कॉफ़ी और पान का ऑर्डर देने को कहा गया कि नानू काका के लिए कुछ नाश्ते का प्रबंध करो। 47 पैराग्राफ में अब हम लोग बढ़ेंगे। They spread about zamindars and boats and the weather for a few minutes before coming brass tacks. Brass tacks कहते हैं मूल विषय। तो मूल विषय तो यही था कि सोहन लाल को बरकत अली से कुछ काम करवाना था अपने बेटे के लिए।
तो यहाँ से अब है कि पहले वे लोग दे स्प्रेड अबाउट जमींदार, पहले वे लोग ज़मींदार के बारे में, बोट के बारे में, मौसम के बारे में बात करते हैं और उसके बाद वे लोग मूल विषय पर आ जाते हैं। I hear you know Hazrat Barkat Ali well, Sohan Lal said with an ingratiating grin. काफ़ी विनम्रता से गिड़गिड़ाकर सोहनलाल ने कहा नानू काका से कि मैंने सुना है कि आप बरकत अली को अच्छी तरह जानते हैं। नानू काका कहते हैं, ओह old H B, how did you know I know H B? वो बूढ़ा एच बी, आपको यह कैसे पता चला कि मैं एच बी को जानता हूँ? Actually we were at school together. वास्तव में हम लोग स्कूल में एक साथ थे। नानू काका बताना चाहते हैं सोहन लाल को कितना बड़ा झूठ का सहारा लेकर कि मैं और बरकत अली एक ही स्कूल में एक साथ पढ़ते थे। Always regarded me as a sort of elder brother. हमेशा हमको बड़े भाई की तरह सम्मान देता था। Rather touching really even today he seldom takes a big decision without consulting me. आज भी बिना हमसे कंसल्ट किए हुए वह शायद ही कोई बड़ा निर्णय ले पाता है। कोई भी बड़ा निर्णय लेने के लिए आज भी वह हमसे संपर्क करता है। When the PM offered him embassy, जब पीएम ने उनको एम्बेसी का ऑफर किया था, दूतावास का ऑफर किया था, who do you think had to make up H P's mind for him? तो इसके लिए एस पी के एच एच बी के माइंड को, हजरत बरकत अली के माइंड को कौन समझाया था, कौन इस पद के लिए उसको तैयार किया था? यू. सोहनलाल कहता है कि जी आप ही। That's right, me, good old H B. Nanu Kaka कहते हैं कि ठीक, मैंने ही उसको इस पद के लिए राजी किया था। हा हा हा, laughed Sohan Lal, now showing all his paan stained teeth. इतना कहकर सोहन लाल हंस देता है और उसको पान से नेटे हुए पूरे दांत हंसने के कारण दिखलाई पड़ जाते हैं। In that case it is a lucky day that you have come to my humble house. Sohan Lal Nanu Kaka से कह रहा है कि आज ये शुभ दिन है कि आप मेरे गरीब खाने में पधारे हैं, आज आप मेरे यहाँ आए हैं।
वेरी लकी, बहुत भाग्यशाली हैं, because क्योंकि माई सन मेरा बेटा, he is in the balance ministry here, जो कि यहाँ बैलेंस मिनिस्ट्री में है, व्यापार मंत्रालय में है। He was going as trade commissioner to Hazrat Barkat Ali. वह हजरत बरकत अली के पास वाणिज्य आयुक्त के रूप में जा रहा था। But you know how there are wheels within wheels, लेकिन देखते हैं वहाँ तो चक्कर पर चक्कर है, वहाँ पर तो पेंच पर पेंच फंसा हुआ है। Some seems to have poisoned the ambassador's mind. लगता है कि कुछ लोगों ने मंत्री के कान में जहर घोल दिया है। About ambassador, about my son, मेरे पुत्र के बारे में। नानू काका कहते हैं कि कुछ लोग जो एम्बेसडर है उसको मेरे पुत्र के विरुद्ध शिकायत कर दिए हैं। क्या किसकी चीज़ के बारे में शिकायत कर दिए हैं? About some transaction concerning evacuee property, के कुछ संपत्ति स्थानांतरण के संबंध में। कुछ लोग, नानू काका से कहता है सोहनलाल के कुछ लोग जा कर के एम्बेसडर को बता दिए हैं कि इनके बेटे के पास कुछ गैरकानूनी संपत्ति है। Actually it was a perfectly legitimate, वास्तव में यह सब, वास्तव में यह सब जायज़ संपत्ति है, कोई गैरकानूनी संपत्ति नहीं थी। Nanu Kaka waved away any further explanation. अब नानू काका जो हैं वो कोई भी दूसरा बात को हटा देते हैं। अब कहते हैं बातचीत छोड़िए, अरे यही काम करवाना है ना। That should be quite simple, बहुत आसान काम है। ही अनाउंस्ड, उन्होंने कहा। I will write and tell H B to do it. हम एच बी को पत्र लिखेंगे, उससे कहेंगे कि तुम इस काम को कर दो। No no don't thank me at all, और इसके लिए मुझे धन्यवाद भी नहीं चाहिए, तनिक भी धन्यवाद की आवश्यकता नहीं है। After all we men, after all we we men in the public must do thing for one another. हा हा हा। नानू काका कहते हैं कि हम लोग सार्वजनिक जीवन के लोग हैं, एक दूसरे के लिए ही काम करेंगे। और इतना कहकर नानू काका ठठाकर हंस देते हैं। One good turns deserve another, एक अच्छा कार्य दूसरे का मार्ग खोलता है। नानू काका इस बात को बताते हैं किसको? सोहनलाल को। 53 में हम लोग बढ़ रहे हैं।
Nanu Kaka opened his silver snuff box. Nanu Kaka अपना चांदी का जो नसवार वाला बक्सा है उसको खोलते हैं एंड टुक एक पिंच और एक चुटकी लेते हैं। Then flicking on his angochha he casually mentioned the name of the welfare minister. अपने अंगोछे में छींकते हुए वे कल्याण मंत्री का नाम ले लेते हैं। The fixed grim on Sohanlal face vanished. Sohanlal के चेहरे पर जो चमक थी वो समाप्त हो गई। जैसे ही बातचीत के दौरान नानू काका वेलफेयर मिनिस्टर का नाम लेते हैं, सोहनलाल उदास हो जाता है। Is he friends of yours? Nanu Kaka admitted. No, not exactly. काफ़ी चतुर हैं नानू काका। सोहनलाल पूछता है कि क्या मंत्री भी आपका कोई दोस्त है? नानू काका समझ जाते हैं कि लगता है कि मंत्री से इसका संबंध अच्छा नहीं है, इसलिए वे कह देते हैं कि नो, नहीं, वो मेरा मित्र नहीं है। I am so glad, Sohanlal said relieved. Sohanlal कहा, राहत का सांस लिया कि हमें खुशी है कि वो आदमी से आपकी मित्रता नहीं है। So glad. That man such ingratitude. वह आदमी काफ़ी कृतघ्न है। इनग्रेटिट्यूड कहते हैं कृतघ्न को। कृतघ्न का मतलब क्या होता है? जो किए गए उपकार को नहीं मानता है। I gave him a ticket. मैंने ही उसे एक टिकट दिया था। Helped him in every way. हर ढंग से उसको मदद किया था। And what do I get in return? आ मुझे रिटर्न में क्या मिला? इसके बदले में मुझे क्या मिला? He turn it turned out that the minister and Lala Sohan Lal once the best friends. इससे स्पष्ट हो गया कि मंत्री और लाला सोहनलाल अच्छे मित्र हुआ करते थे। Were now at dagger drawn since last year. लेकिन पिछले साल से कट्टर दुश्मन बन गए हैं। डैगर ड्रॉन्स कहते हैं कट्टर दुश्मन, जानी दुश्मन। पिछले साल से दोनों में मनमुटाव हो गया है, दुश्मनी हो गई है। क्यों हो गई है? When the minister had refused to consider a proposal for his daughter to marry Lalaji's son. जब मंत्री ने अपनी बेटी के शादी का प्रस्ताव सोहनलाल के बेटे के साथ करने से अस्वीकार कर दिया था। सोहनलाल का बेटा था वो मंत्री, कल्याण मंत्री जो है उसकी बेटी से शादी करना था, चाहता था, लेकिन मंत्री इसके लिए तैयार नहीं था और इसी के चलते सोहनलाल और मंत्री के बीच में मनमुटाव उत्पन्न हो गया था, दोनों के बीच में दुश्मनी हो गई थी। 57 He wants a prince, Sohanlal snored. मुंह सिकोड़ कर सोहनलाल कहता है कि उसे एक प्रिंस चाहिए, राजकुमार चाहिए। What is prince these days, आज प्रिंस का, राजकुमार का क्या हश्र है। फॉ, शर्मनाक। Confidential, I can tell you that, Sohanlal Nanu Kaka से कहता है कि मैं आपसे एक राज की बात बताता हूँ कि the minister has burnt his boast, मंत्री ने अपने लिए गड्ढा खोदा है, अपने ही घर में आग लगाया है। It would be surprised if he is, I would be surprised if he is given a ticket for the next elections. मुझे आश्चर्य होगा कि अगले चुनाव में उसे टिकट मिलने वाली है। वेरी सरप्राइज्ड, बहुत आश्चर्य होगा। He turns my son down, उसने मेरे बेटे के प्रस्ताव को ठुकरा दिया है। एंड वांट्स ए प्रिंस, और एक प्रिंस चाहिए, वाह। And what is even more funny, और एक मज़े की बात यह है कि सोहनलाल कह रहा है नानू काका से कि एक मज़े की बात यह है कि I am told that so far they haven't even exchange the horoscope, horoscopes. उनके होरोस्कोप्स का आदान प्रदान अभी तक नहीं हुआ है। होरोस्कोप कहते हैं जन्म पत्री या जिसको हम टीपन कहते हैं। जब लड़के और लड़की की शादी होती है तो दोनों के टीपन का मिलान किया जाता है, वो अभी मिलान नहीं हुआ है। Even the astrologers on both sides haven't come together to decide whether it would be an auspicious match. Auspicious कहते हैं शुभ, एस्ट्रोलॉजर कहते हैं ज्योतिषी को। सोहनलाल बताता है कि अभी दोनों ओर के ज्योतिषी बैठकर यह निर्णय नहीं कर पाए हैं कि यह शादी, यह मैच है, यह शुभ होगा या नहीं। डिसग्रेसफुल, नानू काका स्नोर्ट। नानू काका ने भी नाक मुंह सिकोड़ कर कहा कि शर्मनाक बात है, disgraceful. What prince did you say, कितना चतुर है, चतुराई से पूरी जानकारी ले रहे हैं मंत्री के बारे में नानू काका। किस प्रिंस की आप बात करते हैं? Some two penny state called Ninor, दो कौड़ी का राज्य है निनोर, वहीं का प्रिंस है, सोहनलाल उनको बता देता है। अब नानू काका इस बात को समझ जाते हैं कि मंत्री ने अपनी बेटी की शादी निनोर के प्रिंस से तय किया है, लेकिन दोनों का होरोस्कोप का मिलान अभी पंडित नहीं करवा पाए हैं। अब 60 में हम लोग बढ़ रहे हैं आगे की ओर।
We left the house soon after that. इसके बाद तुरंत वहाँ से वे लोग सोहन लाल के घर से प्रस्थान कर जाते हैं। Nanu Kaka having again promised that he would write to old H B that very day. जाते जाते नानू काका सोहन लाल से वादा करते हैं कि आज ही मैं एच बी को कहूँगा, आज ही हम एस एच बी को पत्र लिखूँगा आपको काम करने के लिए। एज we drove away, जैसे ही हम लोग बाहर गए, both Lalaji and his superior secretary, Lala ji और उनका सेक्रेटरी दोनों were bowing to him from the porch, ओसारे से, बरामदे से, पोर्च से हाथ जोड़कर झुके हुए थे, अभिवादन कर रहे थे। Nanu Kaka was strangely silent that evening and went to bed soon after dinner. अब वे लोग अपने आवास पर पहुंच गए हैं। उस शाम में नानू काका बिल्कुल शांत रहते हैं और खाने के डिनर के तुरंत बाद वो सोने के लिए चले जाते हैं। But in the morning he was chirpy again. लेकिन सुबह जैसे ही होता है फिर नानू काका चहकने लगते हैं। We are going to the minister's house this morning, he announced. Nanu Kaka ने घोषणा किया कि आज हम लोग मंत्री के घर चल रहे हैं। Not me please uncle, I appealed. Appeal किया, नरेटर है, कथाकार है, उन अपील करता है नानू काका से कि नहीं अंकल, आज मुझे छोड़ दीजिए, आज मुझे मत ले जाइए। He inhaled some snuff before he spoke. बोलने से पहले नानू काका ने थोड़ा सा वही नसवार है उसको सूंघा। And by that time he seemed to have forgotten what I had said. और उस समय तक लगता है कि वे बात भूल गए कि मैंने उन्हें क्या कहा था। यही ना कहा था कि आज हमको मत ले जाइए, आज हमको छोड़ दीजिए। तो इसको लगता है कि नानू काका उस बात को भूल गए। अब नानू काका कह रहे हैं, this car of yours too old too small. तुम्हारी जो यह कार है वो काफ़ी पुरानी और छोटी है। We will need something much more impressive. हम लोगों को कुछ नया शानदार चीज़ चाहिए, शानदार गाड़ी चाहिए, महंगी गाड़ी चाहिए। You noticed, तुमने देखा था, how that secretary treated us coldly at first. वह जो सेक्रेटरी था सबसे पहले हम लोगों के साथ कोल्डली व्यवहार किया था, अच्छा व्यवहार नहीं किया था। If we had gone in a bigger car, यदि हम लोग बड़े कार में गए हुए होते, He would have been different तो वह दूसरे ढंग से व्यवहार करता, अच्छे ढंग से वह व्यवहार करता। What about a taxi अब कथाकार कहता है, नैरेटर कहता है नानू काका से कि एक टैक्सी कैसा रहेगा? No not a taxi Nanu Kaka कहते हैं कि नहीं, टैक्सी से काम नहीं चलेगा, टैक्सी नहीं, ए प्राइवेट कार चाहिए, driven by a liveried chauffeur इसको सौफर भी पढ़ते हैं जी, जिसका अर्थ होता है ड्राइवर, चालक, और लीवर्ड कहते हैं जो विशेष यूनिफॉर्म में होता है। एक प्राइवेट कार चाहिए जिसे कि कोई व्यक्तिगत शानदार ड्राइवर द्वारा चलाया जाए। दी बिगर दी बेटर, जितने बड़ी गाड़ी रहेगी उतना ही अच्छा है। सिक्सटी सेवन पैराग्राफ में हम लोग पहुंच रहे हैं। I remember that an acquaintance, acquaintance कहते हैं परिचित, of mine has been trying to sell for some months an enormous stately outlandish car outlandish car. लेखक को याद आता है कि मेरा एक परिचित कुछ महीने से एक विशाल भव्य कार बेचने की कोशिश कर रहा था। उसके पास एक उस ढंग की गाड़ी थी जिसे कि वह बेचना चाह रहा था। That would have only been built for a court procession. वह गाड़ी खास अवसर के लिए ही बनी थी, मतलब काफ़ी शानदार गाड़ी थी, बड़े बड़े पार्टी में बड़े बड़े लोगों के पास जाने के लिए लगता है कि वह गाड़ी का निर्माण हुआ था। I told Nanu Kaka about it. उस गाड़ी के बारे में नैरेटर है, कथाकार है, वो नानू काका को बताता है। That is it, we will take it out for a brief trial. Nanu Kaka कहते हैं कि खरीदेंगे क्यों, हम लोग उस गाड़ी को टेस्ट ड्राइव के लिए ले लेंगे। ही सजेस्टेड ब्रिंजली, उन्होंने यह सुझाव दिया। I am sure we could, लेखक कहता है कि ठीक है, हम लोग ले तो सकते हैं टेस्ट ड्राइव के लिए। I said if we look like genuine buyer, यदि हम लोग सही में खरीदार नज़र आ, खरीदार दिखेंगे तब न। बट do we, लेकिन क्या हम लोग वैसा दिखते हैं? These motor car touts, tout कहते हैं दलाल को जो मोटर कार बेचता है। Can smell a rich man a mile away, यह जो गाड़ी बेचने वाले लोग होते हैं वे धनी आदमी को मीलों दूर से पहचान जाते हैं। वे जान जाता है कि यह इसमें से कौन गाड़ी लेने वाला है और कौन गाड़ी लेने वाला नहीं है।
You leave that to me, Nanu Kaka said. Nanu Kaka कहे कि वो सब बात मेरे ऊपर छोड़ दो, कैसे गाड़ी ले लिया जाएगा वो हम जानते हैं। You just leave the detail to me, केवल उसका डिटेल हमको बताओ। And what about this liveried chauffeur, और जो यह शानदार ड्राइवर है इसके बारे में क्या कहना है, लेखक ऐसा पूछा। I asked. नानू काका कहते हैं you of course. Nanu Kaka said blandly. Nanu Kaka ने एकदम कहा तुम ड्राइवर का काम तुम करोगे। He took out his cheque book. अब देखिए कि नानू काका कितना धूर्त आदमी है, कैसे वो गाड़ी को ले लेते हैं टेस्ट ड्राइव के लिए। वे अपना चेकबुक निकालते हैं and wrote a cheque for a thousand rupees, और एक हज़ार रुपये का चेक काटते हैं, उसको में अमाउंट वन थाउजेंड रुपीज भरते हैं। He folded it neatly and put it into the inner pocket of an old coat of his. Cheque को बड़ी बारीकी से वे मोड़ते हैं और उनका एक पुराना कोट है, उस कोट के अंदर के पैकेट में उस चेक को रख देते हैं। Now call your dhobi, he told me. उसके बाद नानू काका को, कथाकार को, नैरेटर को अपना धोबी को बुलाने के लिए कहते हैं। देखिए कि कितना झूठ का सहारा ले रहे हैं नानू काका उस गाड़ी को टेस्ट ड्राइव पर लेने के लिए। I called the dhobi and uncle gave him the coat. कथाकार है वो धोबी को बुला देता है और नानू काका उस कोट को धोबी को दे देते हैं। एंड टुक हिम आउटसाइड, और उसे बाहर लेकर जाते हैं धोबी को। And had a talk with him, और उससे बातचीत करते हैं, उसको कुछ समझाते हैं कि तुमको क्या करना है। Then we drove over to the Sikka auto dealer. उसके बाद वे लोग गाड़ी से सिक्का ऑटो डीलर के पास जाते हैं। And Nanu Kaka asked if he could try out the car we had in mind, कि क्या हम लोग उस गाड़ी का टेस्ट ड्राइव कर सकते हैं जो हम लोगों के दिमाग में है, मतलब जो मैं गाड़ी पसंद किया हूँ उसको हम लोग टेस्ट कर सकते हैं, टेस्ट ड्राइव कर सकते हैं। नानू काका ने वहाँ कहा। We had barely got talking to the manager when the dhobi rushed into shop. वे लोग मैनेजर से बात शुरू ही किए थे कि धोबी दौड़ते हुए उस शोरूम में पहुंच गया, उस दुकान में पहुंच गया। Holding Nanu Kaka's old coat in one hand, एक हाथ में तो वह नानू काका के पुराना कोट लिए हुए था। एंड ब्लेंडिश एंड ब्रांडिसिंग, ब्रांडिश माने होता है लहराना, the cheque with the other है अदर, और दूसरे हाथ में वो नानू काका का जो चेक था उसको लहराते हुए लहराते हुए आ, आया।
Oh there you are, he panted. हाँफते हुए धोबी मिल बोला, आप लोग यहाँ हैं। Look what you look what you had left in this coat of yours. देखिए आप अपने कोट में क्या छोड़ दिए हैं। Nanu Kaka held out the cheque at the arm's length. Nanu Kaka कुछ दूरी पर उस चेक को रख देते हैं। And clucked his tongue several times, और कई बार अपने जीभ को टकटकाते हैं। How careless of me, he said. Nanu Kaka कहते हैं कि हम कितना लापरवाह रहते हैं। I am always doing this sort of thing, ऐसा हमेशा हमसे होते रहता है। बियरर चेक टू, देखो बियरर चेक है, anybody could have cashed it, कोई भी आदमी इसको भंजा सकता था। Here my good man, he said to the dhobi. धोबी को कहे कि लेकिन तुम ईमानदार आदमी है, अच्छा आदमी है। Here is a reward for you, तुम्हारे लिए लो यह पुरस्कार है। There is nothing like honesty, ईमानदारी से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है, ईमानदारी जैसा कोई चीज़ नहीं है। And he gave him a two rupee note and pat on the back. वे धोबी को दो रुपये का नोट देते हैं पुरस्कार के रूप में और उसके पीठ को थपथपाते हैं। After this demonstration of wealth, धन का इस प्रकार प्रदर्शन करने से it was quite easy about the car, car लेना बिल्कुल आसान हो गया। शोरूम वाला समझ गया कि इतने धनी लोग हैं कि ये लोग कार नहीं लेंगे तो और कार कौन लेगा। I drove wearing my white Jodhpur coat and the orange turban. लेखक जो था उजले रंग का जोधपुर कोट पहन लेता है और ऑरेंज टर्बन लगा लेता है, पगड़ी बांध लेता है और गाड़ी चलाता है। And Nanu Kaka sat regally at the back, और पिछली सीट पर नानू काका शान से बैठ जाते हैं। Looking every inch what he was suppose to be, बिल्कुल वैसा ही वे दिख रहे थे जैसा कि उन्होंने सोचा था। Hereditary pandit from a princely state, किसी प्रिंसली स्टेट के किसी राजघराने के पुश्तैनी पंडित दिख रहे थे। कहने का मतलब कि नानू काका मिनिस्टर के पास पंडित के वेश बनाकर जा रहे हैं और जो लेखक है वो उनका ड्राइवर के रूप में काम कर रहा है।
We drove to the minister's house. अब वे लोग मंत्री के घर पहुँच गए। And the servants and the secretary first round Nanu Kaka, जो मंत्री के सेक्रेटरी था और जो नौकर चाकर था वो नानू काका के आगे पीछे करने लगा। चारों ओर से आकर के घेर लिया कि कौन इतने बड़े वीआईपी आए हैं। Who refused to state his business, लेकिन नानू काका ने वहाँ अपना कोई काम नहीं बताया किसी को कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ। But merely called for the visitors book. Nanu Kaka ने केवल उन लोगों को विजिटर बुक मांगा कि अपना विजिटर बुक लाइए। I have just come to make a formal call, केवल औपचारिक कॉल के लिए यहाँ पर हम आए हैं, मुलाकात के लिए आए हैं। ही अनाउंस्ड, नानू काका ने कहा, I have no wish to disturb the minister, मुझे मंत्री को डिस्टर्ब करने का, परेशान करने की इच्छा नहीं है। It is just a formality, यह बिल्कुल एक औपचारिकता है। That we in the old princely style states state observe, हम पुराने जमींदार वाले लोग इसे आज भी निभाते हैं। His highness is a great stickler for these courtesies, महाराज इस औपचारिकता के समर्थक हैं। They brought the visitors book, वे लोग जो विजिटर्स बुक है उसको ले आकर वहाँ पर रख देते हैं, देते हैं नानू काका को। एंड I watched, और लेखक देखता है Nanu Kaka in admiration as he wrote his name with the flourish and added. Nanu Kaka उस पर एकदम अपना नाम लिखते हैं और नीचे लिखते हैं, आगे लिखते हैं, hereditary astrologer to the Maharaja of Ninnaur, Ninnaur के महाराजा के खानदानी पुश्तैनी ज्योतिषी। At the end he gave his Delhi address, my address. और उस रजिस्टर पर नानू काका अपना दिल्ली का पता लिख देते हैं। पता में वे कथाकार का पता भर देते हैं जहाँ पर कि वे रुके हुए हैं। Without another words and as though he were in a tearing hurry, बिना कुछ कहे मानो ऐसा लग रहा था कि वे काफ़ी जल्दी में थे। He got into the car, Nanu Kaka got car में सवार हो जाते हैं। एंड सेड लाउडली, और जोर से बोलते हैं, लेखक से कहते हैं, क्योंकि लेखक जो है उनके ड्राइवर का काम कर रहा है। Take me to the Maharaja Sutkatha's palace, हमें महाराजा सुतकथा के रा-, राजभवन में ले चलो। I have to return all those horoscopes entrusted to me, हमें उनका सारा टीपन लौटाना है जो कि मुझ में विश्वास करके उन्होंने बनवाया है। As the car turn out of the gate, जब कार गेट से बाहर निकला, मंत्री के यहाँ पहुँचे थे, मंत्री के गेट, आवास के गेट से जब गाड़ी बाहर निकली, आई ग्लेंस्ड बैकवर्ड, तो लेखक है पीछे देखता है, पीछे मुड़ता है और देखता है, and saw a huge dark khaddar clad figure, एक डार्क खद्दर पहने हुए आदमी, peering out from upper storey window. Peer माने होता है झांकना, ऊपरी तल्ले के खिड़की से झांक रहा है। वो जो झांकने वाला व्यक्ति है खद्दरधारी, वही हमारा वेलफेयर मिनिस्टर है। अब जो लेखक है वो नानू काका को लेकर अपने आवास पर पहुंच गया। We had just finished tea, अभी अभी वे लोग चाय समाप्त किए थे, चाय पिए थे। And we were trying to house break the new kitten, और जो नई बिल्ली थी, बिल्ली का जो बच्चा थी, उसको वे लोग घर में प्रवेश ही करवाना चाह रहे थे। Which has just made a puddle on the floor, जो अभी अभी फ्लोर के ऊपर पेशाब कर दिया था। When the car with the white triangle stopped in front of the house, उसी समय उजला तिकोन लगा हुआ गाड़ी लेखक के घर के सामने आकर रुक गई। And Nanu Kaka went out with folded hands to receive the welfare minister, और नानू काका हाथ जोड़कर उस कल्याण मंत्री को रिसीव करने के लिए गए, who had come to see him, जो उनसे मिलने के लिए आया था। नानू काका लेफ्ट यस्टरडे। अब नानू काका की मुलाकात मंत्री से हो गई, इसलिए कल नानू काका दिल्ली से प्रस्थान कर गए। His mission accomplished, उनका जो मिशन था, लक्ष्य था, वो पूरा हो गया। I never found out what it was that he wanted to see the minister about. लेखक कहता है कि मुझे पता नहीं चला कि आखिर नानू काका मंत्री को क्यों देखना चाहते थे, क्यों उससे मिलना चाहते थे। ऑल्सो I wonder, और लेखक को आश्चर्य होता है, what is going to happen, क्या होगा, when the minister discovers that, जब मंत्री को यह पता चलेगा कि my uncle has never been within a hundred miles of a place called Ninor, कि मेरे अंकल, मेरे मामू को निनोर के राजमहल से मीलों से नाता नहीं है, कहीं से उनका कोई रिलेशन उस राजघराने से नहीं है। Although I am now convinced that, उसके बावजूद भी लेखक जो है वो आश्वस्त है कि Nanu Kaka will deal with the situation without allowing a single fold of his angochha to fall off place. बिना अपना गमछा गिरे हुए नानू काका हमारे वैसी परिस्थिति से भी निपट लेंगे, हमारी प्रतिष्ठा का हनन नहीं होने देंगे। और लास्ट पैराग्राफ है, ओनली व्हेन इट हैपेंस, और यदि ऐसा होता है, I want to be somewhere far out of range, तो हम रेंज से काफ़ी दूर होना चाहूँगा। इस कहानी के माध्यम से मनोहर मालगोनकर ये बतलाना चाहते हैं कि सत्ता के गलियारे में आज जो चापलूस चापलूसों का जो बाजार है, जो वहाँ जाकर चापलूसी करते हैं, झूठी प्रशंसा करते हैं, उन्हीं की पहुँच बड़े-बड़े लोगों के पास होती है और जो सामान्य जन होता है, जो सामान्य आदमी होता है, उसे वहाँ किसी भी प्रकार की प्रतिष्ठा नहीं मिलती है, उसका कोई काम वहाँ संभव नहीं हो पाता है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अब अगले वीडियो में मिलेंगे कुछ अगले चैप्टर के साथ। Thank you.